Hey what's up guys, welcome back to the channel. So यार आज की वीडियो में हम जो प्रॉब्लम डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है shortest path in directed acyclic graph. काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है गाइस, एंड बिलीव मी अगर आप इस वीडियो को आखिरी तक देखते हो ना तो आपको कंप्लीट आइडिया हो जाएगा कि इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं, राइट। सो Problem Statement से शुरू करते हैं। ये बोलती है कि you are given a directed acyclic graph of n vertices. Now directed acyclic graph, जैसे कि नाम बोलता है गाइस, डायरेक्टेड होगा, एसाइक्लिक होगा और एक ग्राफ होगा, राइट। अब वर्टिसेस जो हैं वो हमें 0 टू एन माइनस वन गिवन है, इसका मतलब 0 बेस्ड इंडेक्सिंग फॉलो हो रही है यहाँ पर। और उसके बाद क्वेश्चन ये है कि ये ग्राफ रिप्रेजेंट कैसे होगा, राइट। सो एक एजेस एरे गिवन है, एजेस एरे बेसिकली एजेस को रिप्रेजेंट करती है। सो मैंने पहले से एक ग्राफ यहाँ पर ड्रॉ किया हुआ है, राइट। इस ग्राफ के लिए मैं एक्सप्लेन करता हूँ यार। तो देखो, अगर मैं इस एज को सबसे पहले कंसीडर करूं जो कि 0 से 1 जा रही है, तो मैं इसे कैसे रिप्रेजेंट करूंगा, राइट। सो देखो मैं इसे कैसे रिप्रेजेंट करता हूं। सबसे पहले मैं लिखूंगा 0, फिर 1, फिर 4। इसका मतलब है 0 से 1 एक एज जा रही है जिसका कॉस्ट 4 है, राइट। सो ऐसे रिप्रेजेंट करने वाला हूं। अब मैं इंडेक्सिंग लिख देता हूं, ये 0 इंडेक्स है, ये 1 इंडेक्स है, ये 2 इंडेक्स है। अगर मैं इसे एक लिस्ट में रिप्रेजेंट करता हूँ, राइट। यार ये तो होगी एक एज की बात। अब ऐसे ही करके हमारे पास मल्टीपल एजेस होने वाली हैं, लाइक 0 से 2 भी तो एक एज है, तो लेट मी राइट इट, 0 से 2 एक एज है, राइट, और इसका जो कॉस्ट है वो 2 है, तो ये भी एक एज हो सकती है। ऐसे ही करके multiple edges are there, right, for this particular graph. अब यार ये एक टू डी इंटीजर एरे होने वाली है, राइट। सो एक आइटरेटर होगा आई जो कि सारी रोज को आइटरेट करने वाला है। तो अब देखो यार, किसी भी पॉइंट पर array of edges of I zero और edges of I one and edges of I two are there, right. और प्रॉब्लम ये बोलते हैं कि एजेस ऑफ आई जीरो से लेके एजेस ऑफ आई वन तक एक एज जा रही है जो कि 0 से 1 जा रही है, राइट। और उसके बाद जो हमारा डिस्टेंस है वो ये है एजेस ऑफ आई टू जो कि हमारा 4 है। तो ऐसे हम एक ग्राफ को रिप्रेजेंट करने वाले हैं। लेकिन मैंने यहाँ पर एक ग्राफ को डायरेक्टली रिप्रेजेंट किया हुआ है गाइस, क्योंकि मैं प्रॉब्लम को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, तो मैं इस ग्राफ को यूज करने वाला हूँ, right. Okay, now according to the problem graph will be given, uh, in this particular form, like in the array, uh, like edge representation, right? तो यार अब देखो प्रॉब्लम आगे क्या बोलती है। प्रॉब्लम आगे ये बोलती है कि your task is to find the shortest path from source zero vertex to all the vertices, right? And in case if it is impossible to reach any vertex, then you have to return minus one for that particular vertex, right? Let me explain this guys. See, हमारे पास ये ग्राफ है। अब हमारा टास्क है कि हमें 0 से लेके हर एज की, ओ माय बैड, 0 से लेके हर नोड की हमें डिस्टेंस बतानी है, राइट, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। सो देखो फॉर एग्जांपल 0 से लेके 1 तक की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगी? 0 से लेके 1 तक की डिस्टेंस 4 है, राइट, बट ये शॉर्टेस्ट नहीं है यार। शॉर्टेस्ट अगर आप देखना चाहते हो तो आप सबसे पहले 0 से 2 पे जाओ, फिर 0 से, अ, फिर 2 से 1 पे जाओ। तो ऐसे करके मैं 2 प्लस 1 यानी कि 3 कॉस्ट में पहुंच जा रहा हूँ 1 तक। तो यार इसी तरीके से हमें क्या करना है, हमें 0 से हर वर्टेक्स की डिस्टेंस निकालनी है। तो मैं कैसे निकालूंगा, सबसे पहले मैं एक एरे ड्रॉ करूंगा और वो एरे जो है रिप्रेजेंट करने वाली है 0 से हर वर्टेक्स की distance, right. Let me explain how. So इसमें कुछ इंडेक्स होने वाले हैं। अगर मान लो इसमें 6 नोड है, राइट, टोटल 6 नोड है। सो मुझे 6 इंडेक्स चाहिए।
जीरो से स्टार्ट करूंगा, 0 1 2 3 4 5, तो ये छह इंडेक्स हो गए, राइट, जीरो से स्टार्ट करके। अब देखो यार, जीरो से जीरो की डिस्टेंस क्या होगी, जीरो होगी। अब जीरो से लेके किसी भी इंडेक्स पे अगर मैं जाता हूं तो वो मुझे जीरो से उस वर्टेक्स के डिस्टेंस बताएगा। फॉर एग्जांपल जीरो से थ्री जो है ना, वो मुझे जीरो से थ्री की डिस्टेंस बताएगा इंडेक्स थ्री, जीरो से फोर की इंडेक्स बताएगा इंडेक्स फोर, ऐसे रिप्रेजेंट करने वाला हूं मैं। तो सबसे पहले वन से स्टार्ट करते हैं। जीरो से वन की डिस्टेंस क्या होने वाली है, जीरो से वन की जो मिनिमम डिस्टेंस है वो हम पहले ही देख चुके हैं, ये वाली होने वाली है, राइट, जो कि मेरी थ्री है। उसके बाद जीरो से टू तक की तो टू ही रहने वाली है। उसके बाद जीरो से फोर तक की क्या होने वाली है गाइस, यहाँ पर तीन तरीके हैं जीरो से फोर जाने के। सबसे पहला ये बोलता है कि तुम पहले जीरो से यहाँ जाओ फिर यहाँ जाओ, राइट, इसका कॉस्ट जो है वो सेवन होने वाला है। दूसरा तरीका ये बोलता है कि आप जीरो से टू जाओ फिर वन जाओ फिर फोर जाओ, और ये कॉस्ट जो है वो टोटल मुझे सिक्स पड़ेगी। और एक तरीका ये बोलता है कि जीरो से टू जाओ फिर आप फाइव जाओ फिर आप फोर जाओ, ऐसे करके मैं फाइव कॉस्ट में पहुंच सकता हूँ। सो फाइव जो है वो मेरा मिनिमम हो गया, राइट। और जीरो से थ्री अभी तक हमने डिस्कस नहीं किया, तो जीरो से थ्री जो है वो सिंपल फाइव कॉस्ट हो जाएगा हमारा। उसके बाद आता है जीरो से लेके फाइव तक। जीरो से लेके फाइव तक की मिनिमम डिस्टेंस जो है ना वो जीरो से टू जाओ फिर टू से फाइव जाओ, इसका मतलब फोर होने वाली है, राइट। अब मान लो इन केस हमारे पास एक और एज है, ओ ओ माई बैड, हमारे पास एक और नोड है। फॉर एग्जांपल हमारे पास छह नोड थी ना यहाँ पर, तो एक और नोड है यहाँ पर जिसको हम सिक्स वैल्यू दे देते हैं। तो अब देखो यार, इस जीरो से इस सिक्स तक जाने का कोई रास्ता नहीं है, right. You can see that there is no any way to reach this particular six, this particular node from zero. इस केस में हम क्या करने वाले हैं, माइनस वन स्टोर करने वाले हैं आंसर में। सो गाइज ये आंसर होने वाला है इस पर्टिकुलर ग्राफ के लिए। Now I hope you have understood the problem well, right. There is one more example, एक और एग्जांपल गिवन है यहाँ पर, इस एग्जांपल को और एक्सप्लेन कर देता हूं मैं। तो यार ये एग्जांपल ये बोलता है कि आपके पास चार नोड्स गिवन है, let me name them. So first is zero, first is zero, second one is one, then third one is two and the fourth one is three, right? Because I am following zero based indexing here, okay. And edge भी हमें गिवन होगी, तो आप देखो यार सबसे पहले जीरो से वन एक एज जा रही है जिसका वेट जो है वो टू है, तो जीरो से वन एक एज जा रही है जिसका वेट टू है। क्योंकि ये डायरेक्टेड ग्राफ है तो हमें एक एरो ड्रॉ करना पड़ेगा जिससे कि हम ये रिप्रेजेंट कर सकें कि हम पीछे नहीं जा सकते वापस, राइट। ऐसे ही जीरो से टू भी एक एज जा रही है, सो जीरो से टू मैंने एक एज ड्रॉ कर दिया और उसका वेट जो है वन है, राइट। अब देखो यार जीरो से जीरो से थ्री कोई एज नहीं जा रही है, तो जीरो से थ्री वाले का आंसर तो माइनस वन होने वाला है, इसका मतलब मैं थ्री पे नहीं जा सकता। उसके बाद जीरो से टू जाने के लिए वेट जो है वो वन लगेगा, राइट। सो जीरो से टू वाले का आंसर जो है वन होगा। फिर जीरो से वन जाने के लिए वेट टू लगेगा तो मैं टू लिख दूंगा। और जीरो से जीरो के लिए तो ऑब्वियसली जीरो ही होने वाला है, राइट, बिकॉज जीरो की खुद से डिस्टेंस तो जीरो ही होगी। सो यार ऐसे हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। लाइक, uh, ये तो हो गया problem explanation. Now guys I hope you have understood the problem very well. So let's talk about the solution now.
अब यार मैंने यहाँ पर सेम एग्जांपल ड्रॉ किया हुआ है जैसा कि मैंने Problem Statement में यूज किया था। अब इस एग्जाम्पल को लेके हम समझने की कोशिश करते हैं कि हम प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करेंगे, राइट। अब अगर आप ध्यान दो गाइस तो कल हमने एक प्रॉब्लम करी थी जिसका नाम था shortest source to destination path. उस प्रॉब्लम में हमने क्या किया था कि हमें एक सोर्स गिवन था और एक डेस्टिनेशन गिवन था। अभी मैंने रैंडमली कोई भी ले लिया और हमने उन दोनों के बीच का शॉर्टेस्ट पाथ निकाला था। और हमने कौन से एल्गोरिथम का यूज किया था, हमने किया था BFS एल्गोरिथम का यूज, राइट। यार हम सिमिलर कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज कर सकते हैं क्योंकि देखो let's say zero is my source and four is my destination. तो मुझे जीरो से लेके फोर तक का शॉर्टेस्ट पाथ चाहिए ना। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इस डेस्टिनेशन को चेंज कर सकता हूँ। जैसे मैंने फोर के लिए कर लिया, ऐसी मैं आप वन के लिए भी कर सकता हूँ, ऐसी मैं टू के लिए भी कर सकता हूँ। तो इसका मतलब मैं सारी नोड्स को एज ए डेस्टिनेशन ट्राई कर सकता हूँ। तो ये पता है कैसे दिखेगा, मैं एक लूप स्टार्ट करने वाला हूँ, I equals to zero then I smaller than N, right, and I plus plus. अब इस लूप के अंदर आई जो है वो सारी नोड्स को पॉइंट करने वाला है, तो मैं मान लेता हूँ कि वो नोड जो है वो डेस्टिनेशन है। तो मुझे क्या करना है, BFS लगा के जीरो से लेके उस तक, नोड तक के बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालनी है, राइट। और ऐसे मेरे पास आंसर आ जाएगा यार। और अगर आप इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देखो तो BFS की क्या होती है, BFS की होती है O of V plus E, right, which is the whole graph, this is vertices and this is edges, and इसकी होगी मेरी O of V। तो अगर आप इसके टोटल कॉम्प्लेक्सिटी देखो, क्योंकि ये नेस्टिंग ऑफ लूप्स है, तो similar to O of N square हो जाएगी, राइट। और यार ये कॉम्प्लेक्सिटी जो है ये लार्ज इनपुट्स के लिए काम नहीं करने वाली है, तो हम इसको ऑप्टिमाइज करने की कोशिश करेंगे। अब देखते हैं कैसे। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि इस सबको रिमूव कर देता हूँ गाइस। और ये जो थी ये थी हमारी फर्स्ट Approach जो हमारे दिमाग में आती है, राइट। अब ये Approach काफी हेल्पफुल है क्योंकि कॉन्सेप्ट सेम यूज होने वाला है, हम BFS से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं गाइस। लेट्स सी हाउ. हम क्या करेंगे यार, हम स्टार्ट करेंगे zero as a source, right. और जीरो से हम सबसे पहले जीरो के सारे नेबर्स को, अ, ट्राई आउट करेंगे, बट उससे पहले मैं एक आंसर एरे बना लेता हूँ। ये answer array minimum distance store करेगा, right. And okay, uh, let me name it distance, right, because it makes more sense here. अब मैं क्या करता हूँ, इसके इंडेक्स लिखता हूँ। सबसे पहले जीरो इंडेक्स, फिर वन, फिर टू, फिर three, four and five, right. So ये हमारे इंडेक्स हैं और हर इंडेक्स जो है वो डिस्टेंस को रिप्रेजेंट करेगा जीरो से, राइट, उस नोड की, उस पर्टिकुलर नोड की। ओके, अब मैं क्या करता हूँ, इनिशियलाइज कर देता हूँ इस पर्टिकुलर एरे को। सो इनिशियली सब में मैं इनफाइनाइट भर देता हूँ। You can see that initially infinite भर रहा हूँ क्योंकि मुझे जो है शॉर्टेस्ट पाथ निकालना है, राइट। और इनिशियली मैं क्या करता हूँ, मैं मान लेता हूँ कि ये वैल्यू मेरा शॉर्टेस्ट पाथ है जो कि मेरी मैक्सिमम वैल्यू है, उसके बाद मैं इसे मिनिमाइज कर सकता हूँ। अब जीरो के लिए जीरो ही है डिस्टेंस, ये तो मुझे पता है क्योंकि जीरो की खुद से डिस्टेंस जीरो होने वाली है। अब मैं जीरो से स्टार्ट करता हूँ, तो जीरो से मैं सबसे पहले इसके नेबर, नेबर्स को ट्राई आउट करता हूँ। सबसे पहला नेबर है इसका वन, राइट। जब मैं जीरो से वन पे जाता हूँ तो मुझे पता लगता है कॉस्ट जो है वो फोर है, राइट। तो यार मैं क्या कहता हूँ कि जीरो से वन तक की डिस्टेंस अब इनफाइनाइट नहीं है, फोर है। ऐसे मैं मॉडिफाई कर सकता हूँ। अब मैं जीरो से टू पे जाता हूँ तो मैं देखता हूँ जीरो से टू की डिस्टेंस पे अब इनफाइनाइट नहीं है, अब टू है, राइट। उसके बाद मैं जीरो से थ्री पे जाता हूँ और जीरो से थ्री की जो डिस्टेंस है वो इनफाइनाइट नहीं है, वो है फाइव।
अब मैं जीरो के सारे नेबर्स को ट्राई आउट कर चुका हूँ और जब भी मैं सारे नेबर्स को पहले ट्राई आउट करता हूँ इसका मतलब मैं BFS परफॉर्म कर रहा हूँ। I hope you understand this guys, right? Okay, अब उसके बाद मैं क्या करने वाला हूँ, मैं इन सबके नेबर्स को ट्राई करूंगा। तो मैं सबसे पहले वन पे आता हूँ। वन का ओनली नेबर जो है वो फोर है, क्योंकि ये एक डायरेक्टेड ग्राफ है तो वन का और कोई नेबर नहीं है। आउटगोइंग एज एज एक ही हमारे पास, वो फोर पे जा रही है। तो अब देखो मैं जीरो से फोर की डिस्टेंस कैसे निकालता हूँ। सबसे पहले मुझे पता है जीरो से वन की जो डिस्टेंस है वो फोर है, जो कि मेरी इस एरे में स्टोर्ड है, राइट। उसके बाद मेरे पास वन से फोर तक की डिस्टेंस जो है वो जब मैं इस ग्राफ को ट्रेवर्स करूंगा तो मुझे पता लग जाएगी, क्योंकि ये वेट है मेरा करंट, राइट। सो मैं क्या करूंगा, मैं निकालूंगा distance of distance of current node U. मैं मान लेता हूँ कि ये नोड जो है वो यू है, राइट। और जो वेट है ना ये वाला, ये मेरा वेट है, W E I G H T, weight एक वेरिएबल है जो कि इसे रिप्रेजेंट कर रहा है। तो distance of u from zero is basically nothing but distance of like let's say this is my I, right? So this is my v actually. So मैं लिखूंगा distance of v plus weight. I hope you understand this guys. ये लाइन है जो मुझे लिखनी है और इससे क्या होगा, मेरी डिस्टेंस अपडेट हो जाएगी। तो अब देखो जरा, जीरो से वन तक की डिस्टेंस फोर है और वन से फोर तक का जो वेट है वो थ्री है। तो जो टोटल मेरी डिस्टेंस हो जाएगी वो हो जाएगी इन दोनों का सम, जो कि सेवन होगी, राइट। तो अब मैं कहता हूँ कि भाई ये डिस्टेंस जो है इन्फानाइट नहीं है, ये सेवन है। अभी तक I hope कि आपको सब समझ में आ रहा है। उसके बाद मैं अब इसका मेरा सारा काम हो गया वन का। अब मैं जाता हूँ टू पे। टू के कौन कौन नेबर है? टू का सबसे पहला नेबर तो वन खुद है, उसके बाद टू का दूसरा नेबर जो है वो थ्री है, देन फाइव है, राइट। अब मैं सबसे पहले वन से स्टार्ट करता हूँ। तो अब अगर आप वन पे ध्यान दो तो गाइस जीरो से डिस्टेंस में कैसे ओवरराइट करूंगा, ऐसी तो करूंगा कि यहाँ पे देखो जीरो से वन तक की डिस्टेंस जो होगी वो होगी जीरो से टू तक की डिस्टेंस और फिर टू से वन तक की डिस्टेंस। सो जीरो से टू तक की डिस्टेंस क्या है, टू है, और टू से वन तक का वेट जो है वो क्या है, वन है। इसका मतलब ये टोटल थ्री है, राइट। और मैं देख सकता हूँ पहले मैंने यहाँ पर फोर लिखा था यार, लेकिन अब मुझे उससे स्मॉलर मिल गई तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा थ्री, राइट। ओके, अब मैं दूसरा नेबर ट्राई करता हूँ तो टू का दूसरा नेबर जो है वो थ्री है। तो मैं कहता हूँ कि ठीक है, जीरो से टू तक की डिस्टेंस जो है वो टू है और उसके बाद टू से थ्री तक की जो डिस्टेंस है वो सेवन है, तो ये टोटल डिस्टेंस है नाइन। और मैंने यहाँ पर लाइन लिखी है तो ओवरराइड कर देगी कि नहीं भाई यहाँ फाइव नहीं नाइन आएगा। बट क्या ये सही है? ये गलत है यार, है ना। तो मुझे ये काम किसी कंडीशन में करना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कंडीशन लिखता हूँ। कंडीशन ये कहती है कि भाई तुम तभी वैल्यू को चेंज करना जब ये वाली डिस्टेंस जो है ना वो बड़ी हो और ये वाली डिस्टेंस जो नई डिस्टेंस है वो छोटी हो, यानी कि कम हो, शॉर्टेस्ट हो, राइट। तो मैं लिखता हूँ अगर मेरी distance of v plus weight, अगर ये वाली डिस्टेंस मेरी छोटी है करंट डिस्टेंस ऑफ you से, सिर्फ तभी उसी केस में मैं डिस्टेंस को मॉडिफाई करूंगा, वरना मैं नहीं करूंगा। तो ये कंडीशन ट्रू होनी जरूरी है। तो इसका मतलब मैं फाइव को मॉडिफाई नहीं करूंगा। अब उसके बाद मैं टू का लास्ट नेबर ट्राई करता हूँ जो कि फाइव है, राइट। टू का लास्ट नेबर फाइव है और जीरो की टू से डिस्टेंस जो है वो है टू, उसके बाद टू की फाइव का जो वेट है वो है टू, राइट। सो टोटल ये फोर हो जाएगा। तो अब मैं इसे इन्फाइनाइट को चेंज कर ही लिखता हूँ यहाँ फोर, राइट। ओके, अब मेरे पास फाइव है और फाइव का एक नेबर मेरे पास बचा हुआ है, फाइव का नेबर जो है वो फोर है, राइट। मेरे पास थ्री भी है। सबसे पहले मैं थ्री पे जाता हूँ, तो थ्री का जो ओनली नेबर है वो फाइव है, राइट। और अगर मैं डिस्टेंस निकालूँ तो जीरो से थ्री की डिस्टेंस फाइव है, उसके बाद फाइव से थ्री से फाइव की डिस्टेंस नाइन है, तो ये टोटल फोर्टीन हो गया। तो फोर्टीन तो यार फोर से छोटा नहीं है, तो इसका मतलब फोर्टीन तो ओवरराइड नहीं करेगा। तो अब मैं I am done with this also, right. अब मैं फाइव पे आता हूँ, तो जब मैं फाइव पे आता हूँ तो उसके बाद मैं फोर देखूंगा। मैं देखता हूँ कि यार यहाँ पर जो है, अ, जीरो से लेके फाइव तक की डिस्टेंस फोर है, राइट। और फाइव से लेके फोर का जो वेट है वो वन है, तो इसका मतलब जीरो से फोर तक की जो डिस्टेंस हो गई वो कितनी हो गई, वो हो गई फाइव, राइट। अब पहले से हमारे पास जो डिस्टेंस सेव थी वो थी सेवन, तो अब ये कंडीशन ट्रू हो गई। अब मैं अंदर जाऊंगा, इसका मतलब फाइव आ जाएगा यहाँ आंसर में। तो ऐसे मैं आंसर फाइंड कर सकता हूँ गाइस। अब आप देखो, I am doing nothing but I am performing BFS over this graph, right. And while performing BFS I am checking this particular condition, right, before storing the neighbours. So now guys I can write the pseudo code. अब देखो यार Pseudocode कैसे काम करेगा। सबसे पहले, अ, मैं इस स्टेप को रिमूव कर देता हूँ यार। अब देखो जरा, Pseudocode लिखने के लिए सबसे पहले हमें क्यू चाहिए, राइट। हमें क्यू क्यों चाहिए होता है, क्योंकि BFS हमेशा क्यू से परफॉर्म होती है। तो इस क्यू में इनिशियली कुछ वैल्यू स्टोर होंगी जो कि मेरा सोर्स है। मेरा सोर्स क्या है, जीरो है, राइट। तो मैं लिख दूंगा भाई जीरो, लेकिन उसके साथ मैं एक डिस्टेंस भी स्टोर करता हूँ। तो अभी जीरो की करंट डिस्टेंस जीरो से जो है वो जीरो ही है, राइट। सो ये मेरा यू है और ये मेरा डिस्टेंस है, right. Okay, now how I perform BFS, I simply, uh, like perform BFS while my queue is not empty. So while not queue dot is empty, right? जब तक कि मेरे क्यू में कुछ ना कुछ वैल्यू है तब तक मुझे BFS perform करनी है। और कैसे BFS perform होगी गाइस, सबसे पहले मैं क्या करूंगा, क्यू से करंट वैल्यू को, अ, आउट कर दूंगा। तो करंट वैल्यू जीरो जीरो है, राइट। सो ये एक एरे होने वाली है क्योंकि दो वैल्यूज है। सो मैं integer array val equals to Q dot poll और Q dot, uh, D Q, right. D Q makes more sense here. So मैं डी क्यू कर लूंगा पहली वैल्यू। उसके बाद ये इंटीजर जो है दो वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा है, यू का और डिस्टेंस को। तो मैं सबसे पहले लिख लेता हूँ कि my U is basically val of zero, right, and my distance is basically val of one. अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं इस यू के सारे नेबर्स को ट्राई आउट करता हूँ because u is my source, right. So zero के हमने सबसे पहले सारे नेबर ही तो ट्राई किए थे, जो कि वन था, देन टू था, देन थ्री था। सो करते हैं उन्हें। कैसे करने वाले, सिंपल एक लूप चलेगा for, uh, like every neighbour, for every neighbour n, right. अब इसके अंदर हम क्या करने वाले हैं, इसके अंदर गाइस हम वही कंडीशन लिखने वाले हैं। Let's say my current neighbour is n, right. So ये जो नेबर है ना, ये नेबर दो वैल्यूज को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। सबसे पहला तो ये नेबर वैल्यू खुद कौन सी वैल्यू, यानी कि 0 से लेके 1 तक, राइट। और उसके बाद जो वेट है, सो वेट मैं, अ, सब कुछ वो कर लेता हूँ, एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। So neighbour of 0 basically represent v, right, because you can see that u से लेके v तक एक एज जा रही है, तो ये v जो है वो नेबर ऑफ 0 रिप्रेजेंट करेगा, और इन दोनों का जो वेट है, वेट जो है वो नेबर ऑफ 1 रिप्रेजेंट करेगा। सो मेरा वेट जो हो जाएगा वो रहेगा एन ऑफ 1, राइट। अब मेरे पास v भी आ गया, वेट भी आ गया, तो मुझे क्या कहना है कि भाई distance of v, distance of v is basically, uh, distance of u which is, uh, stored in this particular variable, so I'll write distance only plus weight, right, plus weight. ऐसे ही तो मैं डिस्टेंस को अपडेट कर सकता हूँ, बट उससे पहले मुझे कंडीशन भी लिखनी पड़ेगी, तो मैं कंडीशन लिख देता हूँ। मैं कहूँगा कि only if distance, uh, plus weight is smaller than distance of v, right, only in that case I am simply going to, uh, update the distance. But जैसे ही मैंने डिस्टेंस अपडेट करी गाइस, अब मुझे वो वैल्यू क्यू में भी स्टोर करनी है, क्योंकि उसकी वजह से सारी डिस्टेंस चेंज होने वाली है। तो मैं उस नेबर को अब क्यू में स्टोर कर दूंगा। कैसे करूंगा, मैं कहूंगा Q dot N Q, right, Q में मैं एन क्यू करने वाला हूँ क्या, एक नई एरे, एक नई एरे, और इस एरे में क्या क्या होगा, एक तो वी होगा मेरे पास और दूसरा मेरे होगा डिस्टेंस ऑफ वी। तो मैं कहूंगा ठीक है distance of v, right. So ऐसे मैं परफॉर्म करने वाला हूँ BFS, और once I perform BFS then I am done with my answer, right. अब मेरे पास आंसर आ जाएगा, और इसकी कॉम्प्लेक्सिटी अगर मैं बात करूं तो होने वाली है O of V plus E, right. Now guys let me show you the code quickly. तो यार ये मेरे पास कोड है। अब आप देखो सबसे पहला टास्क, यहाँ तक मैं जो टास्क कर रहा हूँ ना, वो मैं क्या कर रहा हूँ, जो भी मुझे एजेस एरे गिवन है इसे मुझे ग्राफ में कन्वर्ट करना पड़ेगा, राइट। तो मैं एक एडजेसेंसी लिस्ट में कन्वर्ट करने जा रहा हूँ। तो अब मेरे पास ग्राफ बन चुका है। अब मुझे सिंपल क्या करना है, मुझे इसके ऊपर BFS परफॉर्म करना है, राइट। तो ऐसे मैं BFS परफॉर्म कर सकता हूँ। और ये लूप बड़े काम की चीज़ है यार। इस लूप में मैं क्या कर रहा हूँ कि ज-, आखिरी में जब मेरा सारा काम हो गया, सारी डिस्टेंस स्टोर हो गई, तो जिन भी डिस्टेंस इंडिसेस पे मैक्सिमम वैल्यू स्टोर होगी या इनफाइनाइट स्टोर होगा, इसका मतलब वहां पर कोई रास्ता नहीं है मेरे पास वहां जाने का, राइट। तो मैं माइनस वन से रिप्लेस कर दूंगा, मैं कहूंगा वहां पर माइनस वन स्टोर करो, और at the end I just need to return distance array, right. और ये मेरा Python Code है guys, Python code is quite shorter, right. This is what special about Python. अब ये मेरा Java Code है। अब देखो यार कितना बड़ा कोड है, पर Java में हम ऐसे इंप्लीमेंट करने वाले हैं। सबसे पहले हम ग्राफ फॉर्म करेंगे, एडजेसेंसी लिस्ट ग्राफ, उसके बाद हम बेसिकली, uh, BFS रिप्रेजेंट करेंगे guys, right. Now I hope you have understood everything related to this problem. तो यार यही था इस वीडियो में। अब, uh, I hope you have understood everything, right. So thank you.